गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम दादाजी पाठ की कहानी का अगला हिस्सा पढ़ेंगे। सोनाली ने अखरोट इकट्ठे करने का कारण बताया। जब सब बच्चों ने उसे देख लिया कि सोनाली के पास इतने सारे अखरोट हैं तो उसने अखरोट इकट्ठे करने का कारण बताया। उसने बोला कि आज सुबह अजान की आवाज़ नहीं आई थी तो मैंने सोचा शायद दादाजी बीमार हैं, मैं उनका हालचाल पता कर लेती हूँ। उन्हें अखरोट बहुत पसंद है, बस इसलिए मैंने सारे अखरोट इकट्ठे कर लिए। एक लड़का बोला हाँ आज सुबह तुम्हारे दादाजी किसी से बात कर रहे थे, कह रहे थे कि उन्हें सर्दी लग गई है, जुकाम बुखार हो गया है। तीसरे लड़के ने कहा, हम ये सारे अखरोट दादाजी को ही दे देते हैं, वे ठीक हो जाएँगे तो हम उनकी अजान फिर सुन सकेंगे। और सभी ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई और सभी बच्चे मिलकर दादाजी के घर की तरफ़ चल दिए। अब चारों ओर रोशनी फैलने लगी थी। उन्होंने दादाजी को जाकर सलाम किया और उन्हें अखरोट भेंट में दिए। दादाजी बच्चों को देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने प्यार से सबको गले लगाया और ढेर सारी दुआएँ दी। बच्चों, आप यह कहानी को ध्यान से पढ़ेंगे।